देखिए आज मैं आप लोगों को यही डिजाइन दिखाने जा रही हूँ देखने में खुबशूरत लगेगा देखिया देखने में खुबशूरत है और बिन्य में भी बहुत आसान है बच्चे के स्विटर में दीजिए बहुत ही खुबशूरत लगेगा और आप मेरे मेरे चाइनल को सस्क्राइब नहीं किये हो येगा तो कर दीजेगा देखिए इस डिजाइन के लिए मैं आपको दिखा रही हूँ छोटा अशा डिजाइन इस में मैं बत्तिस फंदा ले रही हूँ बत्तिस पंदा दो आफ नोटास डिकार बार ट्र झाल सुटा ऑंदर फंदर ऊफ्टर कंदर रही हूँ रही हूँ झाल कह दो गला फंदर सब्सक्राइब अठार नाइस दिस एकर इस बाइस देस तो इस तो इस इस बाइस साथज आथा आथज एम इस एकर इस बाइस बाइस बाइए ऐसदा ले ली अबाठीस फंदाल एको अंपर दो सले बीनोंगी दो सले मैं सीधा बीनोंगी दो सले मैं वो सबस्तोंगी कि इसके लिए मैं दो सलाई सीधा बीनुंगे एक सलाई सीधा से सीधा और उल्टा से उल्टा एक सलाई सीधा बीन ले अब उल्टा तरफ आए उल्टा तरफ से उल्टा कि इसके उल्टा तरफ से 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 उल्ट झाल, झाल, झाल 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 देखिए इस डेजाइन के लिए यह दो रप कलर का जरूरी है इसमें मैं एक रेड धागा इसमें लगा रेड उन लगाले अब मुझे अब क्या करेंगे यहां चार फंदा और ग्रेड रेड रशावे नहीं लगें एक दो दो तीन चार चार अब ये दो फंदा मैं उतार लें फिर एक दो तीन चार पंच छे फंदा मैं रेड कलर के बीन दिया एहां एक दो दिला कलर से बला उतार दिया फिर एक दो तीन चार पंच छो फिर एक दो फिर छो रेड से बीन दो तीन चार पंच छो फिर एहां दो उतार इधार दो साइड मैं देन होगी उल्टा तरफ से सारा जैसे है वैसे ही बीनना है उल्टा तरफ से जो उतार लिये है उसको उतारना है जो बीन लिये है उसको बीनना है उल्टा तरफ से इसी तरह दूसरी सलाई मैं करने है करनें हुआ हुआ है उल्टा सालाई में दूसरे में देखिया इसी तरह करना है आप तीसरी सालाई में देखिया तीसरी सालाई भी मुझे उसी तरह बिनना है दो पिला उतार्ना है छो फंदा रेड बिनना है दो उतार्ना है रेड को बिनना दो अजहते हैं रेड को बिनना है अब मैं उल्टी तरफ चौथा सलाई में आ गए अब चौथा सलाई में क्या करना है सो में आपको देखिया मुझे उल्टा तरफ तो उल्टा तरफ से अब चौथा सलाई है उल्टा तरफ तो उल्टा तरफ से अब है सारा तरफ से उल्टा तरफ से उल्टा तरफ से अब चौथा तरफ से मुझे चार सलाई के बाद फिर पीला ले ना है इसको मुझे पलट देना है पीला को आगे लेना है इधार रेड़ वाला को पीछे लेंगे फिर इसको बिन लेंगे फिर इसको मां टाली पल्टूंगी तो पहले रेड़ वाला को बिनूंगी चरहा दी पहले पीला चरहाए तब रेड़ वाला पहले रेड़ वाला को बिनूंगी फिर पीला वाला को बिन दोंगे दो दो चार चार तो देखिए यह मैं बीच बाले दो को पलट करके सीधे मैं उतार लें इसको दो तीन चार पांच छो है तो पांच मैं बीन ली इसको मैं पलट करें यह मैं पलट करें इसको मैं उतार लें इसको मैं फिर पलट करें पहले रेट वाला उतार लें तब इसको मैं देखिए आप इसको मुझे एक दो तीन चार पांदा बीन लें फिर इसको मैं पलट करेंगे पलट करें पलट करें मैं इसको बीनाँगी इथार हो गया दो दो चार दो छाओ अब इसको मैं उतारगी इसको फिर मैं पलट देख एगो को आगेस पलब निकालाँगी एगो नीकालूंगी देख एगो इह हो गया अब इसको में फिर बिन होगे एक, दो, तीन, चार चार होगे, अब इसको में पल्ट होगे पल्ट के इसको में बिन दे, इस पल्टे जो इसको में उतार लिया इसको फिर में पल्ट दे, इसको देखिया, में उतार लिया इसको दे, उल्टा तरफ दूसरा सलाई जा रहा है, इसको में सीधे जो बिना होगे, उसको में बिन उतार जो अटार गए, उसको में उतार लिया एज को मैं डिसी तराओ झाल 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 करेंगे जो बीना रहेगा बीना हुआ उसको बीना जाएगा जो उत्रा है उसको सिधे उतारूंगा अब सिधा तरफ आए तीसरी सलाई है तो देखिये तीसरी सलाई में मुझे इसी तरह रिपीट करना है इसरी सलाई में उसी तरह रिपीट करना है जो बीना हुआ है जो बीना हुआ है उसको बीना है जो जैसे जो उतार लिया उसको उतारना है देखिये इसी तरह तीसरी सलाई में भी रिपीट करना है अब चोथी सलाई में मुझे क्या करना है देखिया सौथी सलाई में मैं आ गई उल्टा तरफ उल्टा तरफ मुझे इसको देना है इसको इसी तरह उतार लेना है रेडवाला को और इधर छे फंदा जो है उसमें से मैं दो फंदा बिन ले दो फंदा में मैं लपेट ले दो फंदा लपेट ले फिर इधर दो फंदा बिन ले दो फंदा मैं उतार ले फिर दो फंदा मैं बिन ले दो फंदा मैं मैं लपेट ले दो बार लपेटूंगे, दो फंदा में फिर बेन ले, दो फंदा उतार ले, फिर में दो फंदा बेन ले, दो फंदा में फिर में दो बार लपेटूंगे, दो फंदा उतार ले, दो फंदा में फिर में दो बार लपेटूंगे, दो फंदा उतार ले, दो फंदा में बेन ले, इसको मुझे अब यहां रेड कलर से लाना है चार से लाई हो गया अब मैं यहां रेड कलर लूँगा तो देखिया एक दो तेन इधार इसको रेड को मैं पल्टूंगे पहले पीला बला लूँगे तब यह रेड बला करूंगे पहले आब मैं रेड से बीनुगे तो देखिया इसको मार बीन दोंगे रेड से इसको फिर पल्टूंगे पहले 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 करके से आब यहां हो गया चो फंदा होना चाहिए छो फंदा हो गया दो दो चार दो चो अग इदोनों को मैं उतार लूँगो और इधर एक फंदा बीनली एक फंदा को उतार लूँगो बद पल्लाट दूँगी देख्या इस फंदा को पल्ट दूँगे पहले मुझे दिलावला लेना है दिनाब इसी तरह पल्ट दूँगे इसको मां उतारली लपएटा हुआ को आप इधर एक फंदा बीनी इसको फिर पल्लाट करके मैं रेड बला को आगे लाओंगे पहले रेड को बीनुँगे तब पीला बला को भी बीनुगे फिर इसको मैं पलटूंगे पलट दी इसको पहले पीला बला को लाओंगे तब पहले मैं पीला बला बीनुगे तब मैं रेड बला को बीनुगे कि यहां को च्टोप फंदा होना चाहिए कला दो दोचार दोचो अब इसको मुझे दो फंदा उतार में देखिया फिर मैं उल्ठा तरफ से वही रिपीट करूंगे जो बिना हुआ रहेगा उसको मैं बिनूंगे अब जो सीधे लपेट करके रखे थे उतार लिये थे उसको मुझे सीधे इस सलाई पर लेना है जो बिना हुआ है उसको मैं बिनूंगे छे फंदा मैं बिनूंगे यह जो लपेट हुआ था उसको मैं बिनूंगे इसी तरह उल्टा से सीधे रिपेट करना है जो जैसा है वैसा ही रखना है अब इसको सीधा तरफ से फिर क्या करना है इसको मैं तीसरी सलाई है फिर रेड़ वाला से तो मैं इसको इसी तरह रिपीट कर दूंगे तीसरी सलाई में रिपीट करना है तीसरी सलाई भी उसी तरह रिपीट करना है उसी तरह जिस तरह जो फंदा रहेगा उसी तरह करना है बिने वाला बिना एगा जो उतरने वाला रहेगा वह उतरेगा अब चोथी सलाई है अब चोथी सलाई में मुझे क्या करना है जैसे यह छो फंदा है छो फंदा है तो दो फंदा इधर भी बिनना है दो फंदा इधर भी बिनना है यह दोनों में दो बार लपेटना है तो देखिए उल्टा तरफ से देखिए दो फंदा में उल्टा बिन ले अभी दो फंदा में में दो बार लपेटना है यह दो फंदा में बिन ले यह दो फंदा में सिधे उतार ले दो फंदा अमें फिर चैशा फंदा में दो फंदा बीनुँगी दो बार लप सेटोंगे दो फंदार बीनुँगी दो फंदा दिला बला सीथे इस सलाइ को डकलिफीआ आइछाई हैं दो फंदा में बिएटोंगे। फिर टिला greasy पोडु़ा ए जालाई पर रखले। युदांड़ां में 1 पे दोफंदा में 2 लपेटोंगे। कि दो फंदा में कि अधार साइड में मुझो है सोब देना है अब देखिया है इस हो गया है चोथी सलाई खतम हो अब इसमें मुझे पीला कलर कर लेदा है पीला कलर में फंदा बीन ले जो है तीन साइड का है तो साइड में ये दो फंदा मुझे उतार ना है ये दो फंदा है एक फंदा मैं बीन ले एक फंदा को इसको मुझे पलटाएं बल रखिशा उब बला को चर आए धिर बीन लिये ये फिर नंब बिला को में बीन लिए पीला को मैं इसको भी पीला बना दूंगे यह जो है इसको फिर पलट करके यह भी दिला कर दिया रूल चार छो फंदा हो गया यह दो फंदा को मुझे उतार लेना एक फंदा मैं बीन करके पलाट के पलाट के मैं छोप फंदा यहां फिर मैं बीन नहीं अब इसको रेड बाला फिर मुझे उतार लेना है एक फंदा मुझे ये बिनना है फिर इसको मुझे लट करके आगे लाना है पिला बला को तो मुझे पिला बिनना है फिर इसको बिला को मैं पिला बिनना है फिर अब रेड आगे आगे परेड बिनना है फिर रेड़ लटा हुआ है को मैं उतार है कि उल्टा साइड से फिर मुझे वही रिपीट करना है कि उसी को रिपीट करूँ देखिये उल्टा तरफ से फिर मुझे उसी तरह रिपीट करूँ जो मैं बिनी हुई हूँ उसी को बिनना है जो मैं सीधे इस सलाय सो उस सलाय पर उतार ली हूँ उसको सीधे उतारना है कि इसी तरह कुल्टा सलाय से भी इसी तरह करूँ अब आ गई मैं सीधा तरफ सीधा तरफ तीसरी सलाय है तीसरी सलाय भी मैं उसी तरह रिपीट करूँ गई कि दो तीन साइड से है चार फंदा चार फंदा कर लिए दो फंदा है तो दो फंदा को मैं अथा इधार भी मुझे मुझे दो सलाय तारनी है फिर चौप फंदा बिनना है दो फंदा फिर उतारना है चौप फंदा मुझे सिधा बिनना है सिधा तरफ से अब मुझे अब मुझे उल्टा तरफ से नहीं है इस दो को उतारना है आप दो बिनुगे दो में मैं लपिता बिनुगे दो फंदा में दो फंदा फिर उल्टा बिनंगे दो फंदा मैं फिर उतारना है दो Dobanda मैं बिन्दे और दो को मैं फिर लापेटूंगे देखिए फिर दो फंदा को मैं सिद उल्टा बिन ले फिर इस दो फंदा उतारने फिर मुझे दो फंदा बिनना है दो फंदा मिला पेटना है और दो फंदा फिर बिनना है चो फंदा में वही करना है अब ये चो फंदा को इधर चार फंदा है इधर नहीं डिजाइन बैठता है इसको मैं छोट नहीं है इसको अब मैं चौथा सलाई आ गया चौथा सलाई में क्या करना है रेड कलर का लेना है तो एक दो दो तेन फंदा साइड में चार फंदा था तेन फंदा ले लिये इधार इसको पल्टेंगे आगे लाएंगे रेड बला को पीछे रखोंगी पिला बला को पलट के अब इसको मुझे बिनना है फिर इसको पल्टेंगे तो पहले आगे लाएंगे पीला बला को पीछे रखोंगी रेड बला को अब इसको मुझे रेड बला को भी बिनना है अब पीला बला को भी बिनना है एक इधर भी पीला बला को बिनना है दो पीला बला को उतारना है फिर इधर एक बिन लिये एक खंदा एक खंदा रहेगा लाल के बगल में उसको पलटना रहेगा लाल या पीला कोई किसी के बगल में रहेगा उसे पलटना है कि दोनों तरफ कर देना है एक घर में पलट करके एक घर को इधार लाएंगे एक फंदा को उधार लाएंगे अब यह दोनों जो है दोनों खंदा को में उताग ले ले दोनों में से एक को बिनेंगे दो एक को पल्टेंगे एक फिला को पल्ट करके फिर रेड से बिन लिये फिर इहां एक घर को पल्टेंगे एक घर पिला बला ले आएंगे आगे रेड बला पीछे फिर इम मैं सारा बिन्दी छाप पंदा मुझे बिनना है यह दो पंदा लापेटावगा को उतार लेंगे फिर इधर एक फंदा बिन करके एक फंदा को पल्टेंगे पल्ट दिया अब इसको मुझे फिर इहां भी पल्टेंगे अच्छो फंदा करना यह हो गया अब इसको आसे करेंगे उल्टा तरफ से फिर मैं रिपीट करूंगे उल्टा तरफ से सीधे मैं रिपीट करूंगे करेंगे अब इसको करके एक इसको मैं होलों भी पल्टा तरफ से मैं सीधे रिपीट कर देंगे आप सीधा तरफ से भी तरफ से भी उसी तरह रिपीट करना यह तरही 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 प्रेशा थिसरे लाए हा यह तरही तरही करना तरही है अप्जोटी से लाइ पुरी हो अप्जोटी से लाइमें क्या करना है जो इहां चौप खंदा है उसमें दो खंदा मैं सीधा बीन ले दो खंदा मैं लपीट करके बीन हो अब पीला बला को दो खंदा बीन करके दो खंदा बिना गया दो खंदा मैं लपीट लिए फिर इधर दो खंदा बचा दो खंदा को भी बीन लिए फिर दो खंदा सीधे इस सलाई पर चरहा लिए पिर दो खंदा मैं लपीट करके दो करके दो खंदा दो खंदा मैं लपेट को है कि दो फंदा जो चरहा रहेगा शलाई पर उसी तरह चरहेगा अजो लप बिना रहेगा बिना एगा च्छ फंदा में दो फंदा बीच में लपटा जाएगा कि अब इसको चथा सलाई पूरा हो अब पिला बला लेमें देखिए एक दो इधार साइड में है साइड में छोड़ अब ये रेड वाला को उतार दो फंदा छे फंदा मिला पेटे थे जो दो फंदा में उसको मैं उतार चरहा लिए उसका इधार एक फंदा बिन करके एक फंदा को पलट देंगे एक फंदा पीला को आगे ले आऊंगे फिर रेड वाले को पीछे ले करके फिर इसको पलट आँगे इसमे रेड वाले को आगे लाएंगे इसी तरह होगा दोनों फंदा लपीटा बला को उतार लेंगे एक फंदा बिन लेंगे एक फंदा को पलट देंगे पहले में पीला बला बिन दोनोंगे फिर इसको पलट दोनोंगे पलट के रेड वाले को आगे ले आऊंगे फिर फंदा को ले लोंगे एक फंदा बिन दोनोंगे फिर इसको में पलट के बिन दोनोंगे फिर इस धर वाला भी रह गया उसको भी पलट करके एक घर पलटूंगे बीच में दो घर हो जाएगा एक इधर एक उधर अब इस दो खंदा को जाराई अब उल्टा तरफ से मुझे सीधे रिपीट करना है जो सीधा रहेगा चलाई पर चरहा हुगा उसको सीधे चलाई पर चरहा लेंगे एक छब फंदा को मुझे लेना है जो कंदा मैं बीनली एक दो मैं उतारी एक दो तीन चार पाँ च्छार एक दो उतारी एक दो तेन चार पाँ पाँ और इसको तीसरा सलाई भी मैं उसी तरह रिपीट करूंगे एक दो उतारी चेह पांदा मैं बीनली एक दो उतारी एक दो उतारी एक दो पांदा मैं बीनली अब में खेर आ गए देखिया इसी तरा पीछे से रिपीट होगा जिस तरा है उसी तरा रिपीट करूंगे देखिया इसी तरा तीजन सलाई तक रिपीट करनी होगी चौथा में आपको पीछे से रिपीटना होगा आगे से पलटना है देखिया देखिया बहुत ही आसान तरीका है बिन्य का कोई ज्यादा जहमेला नहीं है अब मैं चौथा सलाई में अंतने दिखा रहे हूं देखिया और आपको प्रूंगे यह मुझे सिधे रिपीट करना है उतारना है इच्छो फंदा में मैं दो फंदा बीनूंगी बीच में दो फंदा में मैं लपेट करके बीनूंगी बीन लूंगी दो फंदा मैं उतारलीं फिर इसी तरह च्छो फंदा मैं लपेट करके बीनुंगी फंदा मैं सीधा विन लोंगी पन्दा मैं सीधा विन लें डादा मैं सीधा विनकल मैं लपेटम अब ऑफंदा tends में सीधा मैं लें अब दो जो है यह है और अधार में बडिर बन अब उतार लें कि इसी तरह का डिजाइन होगा कि इसी तरह का डिजाइन लगेगा इने में कुप सुरत लगेगा